Hello everyone, I am Mohit Bhatia. तो बच्चों, आज दोपहर में डॉक्टर सुब्रमण्यम स्वामी की एक ट्वीट आई थी जिसमें उन्होंने क्लियर किया था कि उन्होंने एजुकेशन मिनिस्टर से बात की है कि एग्जाम्स पोस्टपोन कर देने चाहिए। साथ ही साथ पीएम को एक लेटर भी लिखा था कि एग्जाम्स पोस्टपोन करना कितना ज़रूरी है गिवन कोरोना केसेस दिन पर दिन बढ़ते जा रहे हैं और ट्रांसपोर्टेशन इश्यूज़ है और बच्चों पे भी एक मेंटल प्रेशर होकर रखा है क्योंकि ये अचानक से एग्जाम्स के डेट डिक्लेयर हो गए हैं। तो इन सारी बातों को कंसिडर करके मिनिस्टर्स की एक मीटिंग हुई है और उन्होंने एक नोटिस रिलीज़ किया है जिसमें उन्होंने क्लियर कर दिया कि एग्जाम्स कैंसिल नहीं किए जाएंगे। ठीक है, राधा उन्होंने क्लियर कर दिया कि थोड़ी देर में एडमिट कार्ड भी रिलीज़ कर दी जाएगी। और मैं अगर नोटिस क्या है पढ़ के बताऊं तो आ, उन्होंने कहा है कि एक मिनट रुक जाओ, नोटिस में इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है भाई क्या क्या कि करीबन आठ लाख अंठावन हज़ार दो सौ तिहत्तर मतलब eight lakh fifty eight thousand two hundred seventy three candidate appear कर रहे हैं एग्जाम्स के लिए, जिसमें से six lakh forty nine thousand two hundred twenty three candidates ने डाउनलोड कर लिया है एडमिट कार्ड। अब इस एडमिट कार्ड के डाउनलोड से क्या मतलब है पता नहीं, but out of the total candidate 99.07 candidate have been given the first choice of their preference. इसका मतलब हुआ कि जिन बच्चों ने अपना फर्स्ट प्रायोरिटी जो रखा था उन्हें वो सेंटर मिला है। शायद कुछ गिने हुए पॉइंट नाइन थ्री परसेंट को अपना फर्स्ट चॉइस नहीं मिला है। ठीक है, और उनका कहना है कि 120 बच्चों ने रिक्वेस्ट भी किया है सेंटर चेंज के लिए और हम लोग उनकी तरफ कुछ देख भी रहे हैं अगर कुछ करना हो तो। ठीक है, हम लोग ट्राई भी करेंगे इसको लेकर। और उनका कहना है कि काफ़ी बार सेंटर चेंज करने का भी ऑप्शन दिया गया था पीछे में कि भाई जो बच्चे चाहते हैं उन लोग वापस अपना सेंटर चेंज कर सकते हैं। तो उन लोग कहते हैं कि पाँच पाँच बार सबको ऑप्शंस भी मिला है। और उनका कहना एक और बात है कि पंद्रह लाख नाइन्टी मतलब fifteen lakh ninety seven thousand four hundred thirty three candidates हैं नीट के, जिसमें से ninety nine point eight seven percent को उनकी पहली चॉइस दी गई है। तो कुछ खासा दिक्कत नहीं होने वाला है, सारे एस ओ पीज मेंटेन किए जाएंगे, सब जगह सब चीज़ को सैनिटाइज किया जाएगा। और इसी पर उन्होंने पूरा पूरा बात लिख दी कि कह दिया कि भाई एग्जाम्स कैंसिल करना पॉसिबल नहीं है क्योंकि Supreme Court से भी चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं और सारी बातें कंफर्म हो चुकी हैं। तो बच्चों, एग्ज़ाम्स तो कैंसिल होता हुआ नहीं दिख रहा है अभी भी, हम लोग अपनी तरफ से लगे हुए हैं। जैसा मैंने पहले भी कहा था, डिस्ट्रैक्ट नहीं होना है, अपनी तरफ से पढ़ाई करते रहो, लगे रहो। मुझे पता है ये काफ़ी डिसहार्टनिंग मोमेंट है, इतने लोगों के रिक्वेस्ट पर भी अगर लोग रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे हैं तो अब कुछ बोलने को नहीं बचता है। मतलब पार्लियामेंट खोला नहीं जा रहा है इन लोग से और इन लोग एग्ज़ाम्स कंडक्ट करवाने के लिए रेडी हैं। खुद तो इन लोग अपने एंड पर सेफ्टी में रहना चाहते हैं, पर बच्चों की लाइफ रिस्क पर रख रहे हैं। मुझे नहीं पता है क्या हो रहा है। इस पर हम लोग और कुछ नहीं कह सकते। अपने एंड से बच्चों पढ़ाई करो, जो भी हेल्प लगे बताना मेरी तरफ से। मैं सारे शॉर्ट ट्रिक वीडियो लगातार बनाते जाऊंगा, मैं थोड़ी देर बाद ही शॉर्ट ट्रिक वीडियो भी डालूंगा। ठीक है, पढ़ाई पर ध्यान दो, इधर उधर देख के कोई मतलब नहीं है बेटा। ठीक है, let's let's start working. Thank you this much.